जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए इस विशेष अंक में हम बात करते हैं कुंभ राशि के जातक जून के महीने में क्या विशेष उपाय करें और ये उपाय किस किस को करने हैं, जिनकी जन्म से कुंभ राशि है, कुंभ लगन है या पुकारते नाम से आपकी कुंभ राशि बनती है, आप ये उपाय करें। हमें अपनी राशि से संबंधित उपाय महीने में कर लेने चाहिए ताकि हमारी राशि को बल प्राप्त हो और ग्रहों की कुटिल छाया हमारे ऊपर प्रभाव न डाल सके। हमें रोज ग्रहों के मंत्र या ग्रहों के उपाय करने की आवश्यकता नहीं है, महीने में भी कर लेंगे, आपको लाभ मिलेगा। हाँ, अपनी दैनिक साधना, अपना गुरु मंत्र हम प्रतिदिन करें, उससे तो देखो अच्छा लाभ मिलता ही है, लेकिन जहाँ तक ग्रहों के बदलने पर जीवन में हलचल होती है, शुभ या अशुभ, वो दूर हो जाती है। तो आइए एक नज़र ये भी देखें कि जून के महीने में ग्रह कौन-कौन से बदल रहे हैं, क्योंकि ये गलतफहमी आपकी दूर हो जाएगी कि भाई रोज़ उपाय करने का कोई ऐसा ग्रहों का फ़ायदा नहीं है, क्योंकि रोज़ ग्रह नहीं बदलते हैं। सूर्य 15 जून से मिथुन राशि में चले जाएंगे। सूर्य एक महीना एक राशि में रहते हैं, रोज नहीं बदलते ना, महीने में एक बार बदलते हैं और 30 दिन उसी राशि में भ्रमण करते हैं। मंगल पूरा जून का महीना कर्क राशि में रहेंगे। कर्क राशि में मंगल थोड़ा कमजोरी दे देते हैं, लेकिन उपाय करने से लाभ मिल जाता है। बुध 7 जून से वृषभ राशि में रहेंगे। बृहस्पति मेष में चल रहे हैं, मेष में रहेंगे, कोई परिवर्तन नहीं है। शुक्र पूरा जून शुक्र भी कर्क राशि में रहेंगे। और यदि आप हमारा कार्यक्रम मई से थोड़ा 30 तारीख से पहले देख रहे हैं तो 30 मई से शुक्र चेंज होकर के कर्क राशि में चले जाएंगे। जून में पूरा कर्क राशि में रहेंगे, कोई परिवर्तन नहीं होगा। शनि आपकी राशि के स्वामी, खुशखबरी है, आप ही की राशि में चल रहे हैं, कुंभ राशि में ही विचरण कर रहे हैं, आपको लाभ देंगे। और शनि न्याय के देव हैं, बहुत अच्छा लाभ देते हैं। राहु केतु का भी इस महीने कोई परिवर्तन नहीं है, शनि का भी कोई राशि परिवर्तन नहीं है। ये था परिवर्तन। आइए बात करते हैं अब आपकी राशि के बारे में। कुंभ राशि विशाल राशि है, संघर्षशील ये प्राणी रहता है। जीवन की अंतिम सांस तक संघर्ष उसका चो कहते हैं ना, दामन चोली वाली बात होती है। ये हमेशा आपस में एक दूसरे की मित्रता रहती है, लेकिन अपनी मन की शक्ति के सहारे, अच्छे कर्मों के सहारे वो अपने जीवन की जंग को जीत लेता है। खैर, बहुत सारी विशेषताएं भी हैं।
यहाँ समय कम है। अब देखो जून के महीने में कुछ तारीखें हैं, उन तारीखों में थोड़ा आपको सावधानी से काम लेना है। वो तारीखें आप लोग नोट कर लें। सात जून, आठ जून, सोलह, सत्रह, छब्बीस और सत्ताईस जून को थोड़ा सा ध्यान से, किसी से वाद विवाद ना करें, शांति से काम लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। राजपक्ष से जून के महीने में कोई भय हो सकता है, ध्यान रखें। कोई बड़ा झगड़ा विवाद हो सकता है, उससे थोड़ा सावधान रहें। पेट पीड़ा और चक्कर आने की समस्या और अर्धशूल अर्ध कपाली का दर्द आपको परेशान कर सकता है, लेकिन जब उपाय करेंगे तो डरने की क्या बात है, है ना। तो बस ये थोड़ा सा समस्याएं रह सकती हैं, इनसे सावधान रहें। और बाकी कोई बड़ी खुशखबरी मिलने का भी चांस आपको जून में बन सकता है। अब आइए बात करते हैं उपाय की। उपाय में जून के महीने में आपके आसपास कोई शनि मंदिर हो तो एक बार सरसों के तेल का दीप लगा करके ओम शम शनिश्चराय नमः तीन शनिवार या दो शनिवार इस मंत्र का जाप करें। आसपास शनि मंदिर नहीं है तो घर में ही किसी तश्तरी प्लेट में सरसों के तेल का दीप जला में संध्या के समय पश्चिम दिशा की तरफ मुख करके आपने क्या करना है, ओम शम शनिश्चराय नमः इस बीजात्मक मंत्र की एक माला दो तीन शनिवार कर लीजिए, आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और संभव हो थोड़ा सा साबुत उड़द उस दिए के नीचे रख करके करेंगे तो और अच्छा लाभ मिलेगा। बाद में वो उड़द किसी गमले आदि में डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वो दिया बाद में प्रयोग में भी ला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। काला कपड़ा, काला कंबल, काला जूता, काला छाता, छतरी, कोई भी ऐसी चीज़ जो किसी के काम आ सके, रंग ब्लैक हो या लोहे से बनी हो, तो आप किसी सन्यासी को, किसी बैगर को जून के महीने में केवल एक शनिवार दे दीजिएगा, शनिदेव की कृपा आपके ऊपर बरसने लगेगी। और इसी के साथ साथ एक चीज़ आपको और बता देते हैं, चींटियाँ, काली चींटी, काली चींटी को देसी शक्कर, खांड या पूड़ी बना लें और उसके बहुत झुरमुर कर लें, जिसे चूरमा टाइप कहते हैं, लेकिन बहुत पतला, उसमें थोड़े सा शक्कर मिला लें। वो आपने शनिवार के दिन काली चींटियों को खिलाना। आप काली चींटी हो या दूसरी भी हो, किसी भी प्रकार की चींटी हो, सुबह के समय दो तीन शनिवार खिला दीजिए। और काग पक्षी, कौवे पक्षी को भी इसी प्रकार से ये चूरी खिला दीजिएगा, आपके शनि आपसे प्रसन्न रहेंगे, आपको लाभ मिलेगा। शनिवार के दिन भूल कर भी किसी दूसरे व्यक्ति का जूता चप्पल आप लोग न पहना करें, ये सावधानी आप लोग बरतें। तो इस बार मैंने जो भी आपको ये उपाय बताए हैं, इसमें से जो भी सहज सरल आपको लगे, भाई घर में दीप लगा करके उड़द के ऊपर रख करके शनि का ध्यान तो हम कर सकते हैं ना, इतना तो हम कर ही सकते हैं। किसी को कोई काले रंग की चीज़ भी हम दान कर सकते हैं, ये ना हो तो चींटियों का कुछ कर सकते हैं, होवे पक्षी का कुछ कर सकते हैं। हाँ, जो विदेशों में रहने वाले लोग हैं वो ऐसी चीज़ें उनको नहीं मिलती है तो वो लोग क्या करें, केवल शनिवार के दिन तस्तरी प्लेट में काले उड़द के ऊपर दीप रख के, दीप जला करके पश्चिम दिशा में मुख करके ओम शम शनिश्चराय नमः इस बीजात्मक मंत्र का जाप करें, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। या शनिदेव के 108 नाम 2 या 3 शनिवार पढ़ेंगे, लाभ मिलेगा। एक खास बात और ध्यान रखें, आपके पास यदि 114 मुखी का रुद्राक्ष है, ये केवल 14 मुखी का रुद्राक्ष है, आपके लिए पहनना उत्तम रहेगा, हमेशा पहन सकते हैं आप। आपको किसी भी देवी यंत्र की साधना अपने घर में करिए, कोई भी श्री यंत्र हो, देवी यंत्र हो, अंबिका यंत्र हो, भवानी यंत्र हो, त्रिपुर सुंदरी का यंत्र हो, कोई भी यंत्र आपको घर में रखना, स्थापित करना, उसको धूप दीप देना, सेवा करना, ये भी आपकी राशि के हिसाब से बड़ा ही आनंददायक आप लोगों के लिए रहेगा। और बाकी हमने मेष राशि से मीन राशि तक के सभी उपाय बताए हैं। हो सकता है आपके घर में या आपके मित्र की किसी की कोई और राशि हो तो उनको भी सुझाव दे सकते हैं कि वो अपनी राशि के उपाय सुने और करें, ताकि जून के महीने में उन्हें कोई बड़ी दिक्कत न आए, ग्रहों का प्रभाव शुभ रहे, शनि की दृष्टि आपके ऊपर शुभ रहे। जिनको शनि की ढैया है, साढ़े सती है, उनके लिए भी कुंभ राशि से संबंधित या शनि से संबंधित उपाय करने से विशेष प्रकार का लाभ मिलता है। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
मैं, अब मेरा बेटा है जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है अभी, तो वो क्या था, मेरी कोई बात नहीं मानता था। सालों तक मेरा उसका झगड़ा चलता रहा और मेरे जो जानकार लोग थे उनसे मैं कहता था भाई मैं इससे हार जाता हूँ, क्योंकि मैं इसे कहता हूँ सुबह जल्दी उठा कर, ये कभी उठता नहीं है। क्या हुआ कि मैं आपसे मिला आकर, कुछ आपने उसके लिए भी उपाय बताए, जो सारे उपाय मैं ही कर रहा हूँ। और आपको सुनकर बड़ी हैरानी होगी इस बात की कि जिस बच्चे को मैं कभी पूजा के लिए कहता था कि हनुमान चालीसा करो, तुम ये करो वो करो, वो कुछ नहीं करता था। आज मैं बड़ा हैरान हूँ कि सोमवार के दिन वो उठता है, खुद ही जो है वो मेरे घर में बेल का पेड़ भी लगा है, बेल के पत्ते तोड़ता है और उनके ग्यारह सेट बनाता है। कहाँ से उसने लिया मुझे पता नहीं, और भगवान शंकर पर जाकर जल चढ़ाता है, उन पर राम राम लिखता है। और ये सब जो मैं ये समझ पाया हूँ कि जो मैं दो महीने से आपका ये जो कर रहा हूँ मंत्र का जो है, तो मेरे ख्याल में इससे बड़ी उपलब्धि तो और कोई हो नहीं सकती। धन्यवाद।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
शान्तिः।